Hello friends, welcome back to my YouTube channel, this is Anurab Thagur तो आज की इस वीडियो में मैं especially बात करने वाला हूँ रमया College of Arts, Science and Commerce के बारे में ये College Bangalore में located है, इसकी University Campus के बारे में मैं काफी बार review कर चुका हूँ जिस वीडियो का link मैंने description में दे दिया है आप उसको भी एक बार जाके जरूर चेक कर सकते हो तो आज की इस वीडियो में especially इसके courses के बारे में बताने वाला हूँ कि क्या-क्या courses ये offer करती है, इसमें admissions कैसे होते है कैसा इसका campus environment रहता है और जो courses ये offer कर रही है, उसमें क्या fees रहने वाली है तो देखो बात अगर सिर्फ basic details की अगर कुछ करते हैं तो Ramya College of Arts, Science and Commerce जो है, वो 1994 की established है हम कहा सकते हैं, एक अच्छे, मतलब काफी पहले established हुई है और अगर commerce department के जितने भी बच्चे हैं, अगर उनको बैंगलोर से करना है बैंगलोर से कोई course करना है, ऐसा कि BBA या B.com, उसके लिए college एक बहुत ही अच्छा platform प्रोवाइड करवा रही है अब बात आती है इसके fees पर रहा है, MBA में आप screen पर देख सकते हो जो उसके first year की fees है, वो है 3,55,000 और second year से जो fees है, वो 2,20,000 हो जाती है especially अगर देखे तो BBA और BCA की जो fees है, वो सेम है, first year 1,45,000 है और second year से 80,000 हुपए है और B.com की जो fees है, वो है first year में 1,15,000 हुपए और second year से जो है, 55,000 रुपीज पर येर similarly आप बाकी के courses को भी देख सकते हो, जैसे की B.A.C. Biotech, B.A. Journalism और B.A. Political Science etc इन सब courses के लिए ये college आपके लिए काफी जादा बेटर रहने वाली है, अगर आप ये courses करना चाहरे हो, Bangalore से तो Campus Environment में आपको ठीक ठाक देखने को मिलेगा, खैर University के अगर हम compare करें तो University का जो Campus है, वो जादा बेटर मिलेगा आपको सिर्फ देखने में, ठीक है बट अगर हम Environment की बात करें तो दोनों जगा कि जो Campus Environment है वो बिल्कुल ही सही रहने वाला है और faculties भी देखोगे, तो faculties भी काफी हाई, faculties maintain कर रही है, आपको बता ही है कि रमया की faculties कैसी होती है, ठीक है तो यह थी है कुछ basic और important details से स्कॉले से जूड़ी, admission से related किसी भी तरीके के information के लिए आप screen पर दिएगा, admission help line number पर call या message करके अपने सारे doubts clear कर सकते हो और even अपना admission भी finalize करा सकते हो so hope you all like the video, make sure you like, share and comment and do subscribe if you are new to the channel, thank you and stay tuned